तिमुथियुस के नाम पॉलुस प्रेवित की दूसरी पत्री तीसरा अध्याय परिह जान रख कि अंतिन दिनों में कठिन समय आएंगे, क्योंकि मनुष, अपस्वार्थी, लोभी, डींगमार, अभिमानी, निंदक, मातापिता की आग्या टालने वाले, कृतग्न, अपवित मया रहित, शमा रहित, दोश लगाने वाले, असैयमी, कठोर, भले के बैरी, विश्वास घाती, धीट, घमंडी और परमेश्वर के नहीं, वरन, सुख विलास ही के चाहने वाले होंगे, वे भक्ती का भेश तो धरेंगे, पर उसकी शक्ती को न मानेंगे, ऐसों से परे रह इनी मेंसे वे लोग हैं, जो घरों में दबे पाउं घुस आते हैं, और उन छिछोरी स्त्रियों को वश में कर लेते हैं, जो पापों से दबी और हर प्रकार की अभिलाशाओं के वश में हैं, और सदा सीखती तो रहती हैं, पर सत्ती की पहचान तक कभी नहीं पहुँचती और जैसे यन्नेस और यंब्रेस ने मूसा का विरोध किया था, वैसे ही ये भी सत्ती का विरोध करते हैं, ये तो ऐसे मनुष्य हैं, जिनकी बुद्धी भरष्ट हो गई हैं, और वे विश्वास के विशे में निकम्मे हैं, पर वे इसके आगे नहीं बढ़ सकते, क्योंकि जैसे उनकी अज्यानता सब मनुष्यों पर प्रगट हो गई थी, वैसे ही इनकी भी हो जाएगी, पर तुने उपदेश, चालचलन, मंसा, विश्वास, सहनशीलता, प्रेम, धीरज, और सताय जाने, और दुख उठाने में मेरा साथ दिया, और ऐसे दुखों में भी, जो अ से छुला लिया, पर जितने मसी इश्यो में भक्ती के साथ जीवन बिताना चाहते हैं, वे सब सताये जाएंगे, और दुष्ट और भैकाने वाले धोका देते हुए, और धोका खाते हुए, बिगरते चले जाएंगे, पर तु इन बातों पर, जो तुने सीखी हैं, और प्र मसी पर विश्वास करने से उधार प्राप्त करने के लिए बुद्धिमान बना सकता है, हर एक पवित्र शास्त्र परमेश्वर की प्रिणा से रचा गया है, और उपदेश, और समझाने, और सुधारने, और धर्म की शिक्षा के लिए लावदायक है, ताकि परमेश्वर का जन सिद्ध बने और हर एक भले काम के लिए तत्पर हो जाए।